दुनिया कब और कैसे खत्म होगी, इस पर कुछ संभावनाएं सच और संभावित लगते हैं, जैसे कि विज्ञान में व्यापक रूप से संक्रामक रोगों से लेकर परमाणु युद्ध तक की चर्चा की जाती है और बड़े पैमाने पर एस्टेरॉयड से टकराने की भी। वैसे तो ये सभी संभावनाएं एक दूसरे से अलग हैं, लेकिन इनमें एक समानता है जो कि पृथ्वी पर जीवन को एक बार फिर से समाप्त करने की क्षमता है। लेकिन ये सभी ब्लैक होल की तुलना में कुछ नहीं है। दोस्तों, हम सभी ब्लैक होल से अच्छे से परिचित हैं, लेकिन फिर भी वास्तव में एक black hole kya hai? ब्लैक होल अंतरिक्ष में ऐसे क्षेत्र हैं जहां ग्रेविटी इतना अधिक होता है कि स्पेस, टाइम और लाइट भी इससे बचकर नहीं निकल सकते। लेकिन इसका क्या मतलब है और क्या होगा अगर कोई व्यक्ति इसके पास जाता है तो? चलिए जानते हैं। दोस्तों, स्पेस में हर बड़ी वस्तु जैसे कि ब्लैक होल, तारा या ग्रह, हर किसी का एक निश्चित एस्केप वेलोसिटी होता है। किसी को ग्रेविटी के खिंचाव से बचने के लिए इसकी ज़रूरत होती है। उदाहरण के लिए पृथ्वी का एस्केप वेलोसिटी लगभग 11 किलोमीटर पर सेकंड है, यानी अगर कोई वस्तु एक सेकंड में 11 किलोमीटर जा सकता है तो वह पृथ्वी के ग्रेविटेशनल खिंचाव को पार करके अंतरिक्ष में जा सकता है। लेकिन यहाँ बहुत अधिक संभावना है कि आप किसी और ग्रह जिसका ग्रेविटेशनल खिंचाव पृथ्वी से ज़्यादा होगा उसके द्वारा खींच लिए जाएंगे। तो जितना ज़्यादा ग्रेविटी होता है उतना ही ज़्यादा एस्केप वेलोसिटी लगता है। दोस्तों, आपको यह जान के हैरानी होगी कि अब तक पूरे ब्रह्मांड में ब्लैक होल ही ऐसे वस्तु हैं जिनका ग्रेविटेशनल खिंचाव सबसे ज़्यादा होता है, या यूं कहें अनंत होता है। और ब्लैक होल ब्लैक इसलिए होते हैं क्योंकि इसमें से लाइट भी वापस नहीं लौटती। एक ब्लैक होल के आसपास नो रिटर्न की स्थिति होती है जिसे इवेंट होराइजन कहते हैं। इस इवेंट होराइजन को जो भी लाइट छूता है यह उसे सोख लेता है और कुछ भी रिफ्लेक्ट नहीं होता। आसान भाषा में कहें तो जब लाइट किसी वस्तु से टकराकर रिफ्लेक्ट होता है तभी हमें वह वस्तु दिखता है। अगर लाइट रिफ्लेक्ट होगा ही नहीं तो वस्तु हमें दिखेगा ही नहीं। ब्लैक होल का आकार इसका इवेंट होराइजन ही होता है, जो कि इसके सेंटर में इनफाइनाइट पॉइंट तक जाता है, जिसे पॉइंट ऑफ सिंगुलैरिटी कहते हैं। पॉइंट ऑफ सिंगुलैरिटी में क्या है इसे वैज्ञानिक अभी तक नहीं जान पाए हैं। आमतौर पर ब्लैक होल तब बनता है जब कोई बड़ा तारा मरता है जिसका मास यानी द्रव्यमान हमारे सूर्य से लगभग 20 से 30 गुना अधिक होता है। हर तारे का एक सीमित जीवन काल है जो कि उसके मास पर निर्भर करता है।
हर तारे में दो फोर्स काम करते हैं, ग्रेविटी और न्यूक्लियर फ्यूजन, जिनके बैलेंस से ही तारा स्टेबल रहता है और लगातार रोशनी देता रहता है। यहाँ ग्रेविटी तारे को जोड़े रखती है और न्यूक्लियर फ्यूजन तारे को बाहर की ओर धकेलती है। न्यूक्लियर फ्यूजन तारे के सेंटर में होता है, जहाँ हाइड्रोजन के एटम हीलियम में कन्वर्ट होते हैं। इस प्रक्रिया में बहुत रेडिएशन निकलता है जो कि इसके सरफेस पर दिखता है, जिसे हम लाइट भी कहते हैं। अब जो तारे बहुत बड़े होते हैं उनमें न्यूक्लियर फ्यूजन बहुत तेज़ी से होता है, जिसके कारण इसमें कार्बन, ऑक्सीजन और आयरन जैसे भारी एलिमेंट्स बनने लगते हैं। जैसे ही आयरन की मात्रा बढ़ जाती है, वैसे ही फ्यूज़न से रेडिएशन निकलना बंद हो जाता है और इस प्रकार ग्रेविटी और फ्यूज़न का बैलेंस बिगड़ जाता है और ग्रेविटी के ज़्यादा दबाव के कारण इसमें विस्फोट हो जाता है, जिसे सुपरनोवा कहते हैं। सुपरनोवा के बाद तारे का बचा हुआ रेडिएशन स्पेस में दूर तक फैल जाता है और इसका सारा मास कंप्रेस होकर एक ब्लैक होल बन जाता है। तो दोस्तों, अब तक हमने जाना कि ब्लैक होल क्या होता है और वे कैसे बनते हैं। चलिए अब जानते हैं कि क्या होगा अगर कोई व्यक्ति इसके पास जाता है तो। दोस्तों, जैसे कि हम जानते हैं, ग्रेविटी स्पेस और टाइम को मोड़ देती है। आप इस इमेज में देख सकते हैं कि दूर गैलेक्सी से आ रही लाइट हमारे सूर्य के ग्रेविटी के कारण बेंड होकर हम तक पहुंच रही है, जिसके कारण हमें अक्सर स्पेस में वस्तु अपने वास्तविक स्थान से हटकर दिखती है। तो जब हम ब्लैक होल के बहुत पास जाएंगे तो हमें कुछ ऐसा दिखाई देगा कि ब्लैक होल के ग्रेविटेशन के कारण स्पेस से आ रही लाइट पूरी तरह से मुड़ी हुई है और जैसे जैसे हम इवेंट होराइजन के पास पहुंचते जाएंगे हमें जो कुछ भी दिखाई देगा उसके आधे भाग में अंधेरा होगा और आधे भाग में मुड़ी हुई स्पेस। इसके बाद हम ऐसे स्थान पर पहुंचेंगे जहां स्पेस से आ रही सभी लाइट ऑर्बिट कर रही है पूरे ब्लैक होल को। इस स्थान को वैज्ञानिक the photons sphere कहते हैं। अब जैसे ही हम इवेंट होराइजन में एंटर करेंगे, बाहर का स्पेस हमें धीरे धीरे एक गोलाकार में हमसे दूर होता दिखाई देगा। दोस्तों, हमें सब कुछ इतने धीमी गति से होता हुआ इसलिए दिखेगा क्योंकि ग्रेविटी स्पेस के साथ साथ टाइम को भी मोड़ देती है और हमने पहले ही जाना था कि ब्लैक होल में ग्रेविटी अनंत हो सकता है, इसलिए समय हमारे लिए इतना धीमा हो जाएगा। अब जैसे जैसे हम पॉइंट ऑफ सिंगुलैरिटी की ओर बढ़ते जाएंगे, हमारा शरीर खिंचता चला जाएगा और एक समय ऐसा आएगा जब हमारा शरीर स्ट्रेच होकर एक स्ट्रेट लाइन जैसा बन जाएगा। वैज्ञानिक ब्लैक होल में इस स्ट्रेचिंग को स्पैघेटिफिकेशन कहते हैं।
अब पॉइंट ऑफ सिंगुलैरिटी में क्या है और वहाँ हमारा क्या होगा, यह अभी तक वैज्ञानिक नहीं जान पाए हैं। तो पॉइंट ऑफ सिंगुलैरिटी में पहुंचने के बाद हमारा क्या होगा, यह कह पाना अभी संभव नहीं। लेकिन अगर भविष्य में वैज्ञानिक ब्लैक होल के सभी रहस्यों को पूरी तरह से सुलझा पाएँ तो हम इस ब्रह्मांड और ग्रेविटी को और बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। आशा करता हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और Share ज़रूर करें और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लें, ताकि जब भी न्यू वीडियो पब्लिश हो तो आप उसे देख पाएँ सबसे पहले। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।